नमस्कार, हेलो, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं Aaj Subha. Aaj Subha में हम आपको दिखाते हैं देश और दुनिया की हर छोटी और बड़ी खबर। लेकिन आज Aaj Subha में हम आपको मिलवाएंगे देश के नए शिक्षा मंत्री से। साथ ही बात करेंगे मोदी मंत्रिमंडल की नई लिस्ट की, जो कि देर रात जारी की गई। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे देश में मंडरा रहे बड़े आतंकी खतरे की, क्योंकि बारूद से भरी 3 गाड़ियों में आतंकी देश में घूम रहे हैं। इन्हें सबसे पहले जम्मू कश्मीर में देखा गया, उसके बाद खबरें अब ये आ रही कि ये पंजाब का रुख कर चुके हैं, लेकिन इनके निशाने पर दिल्ली है।
फिर दहशत फैलाने की फिराक में हैं आतंकी, फिर पठानकोट जैसे हमले की है साजिश। ये खबर चौकन्ना करने वाली है क्योंकि आतंकी बहुत बड़े हमले के फिराक में हैं। खबर है कि जम्मू कश्मीर में जो 3 संदिग्ध गाड़ियां देखी गई थीं, वो गाड़ियां जम्मू से निकलकर पंजाब की सीमा में प्रवेश कर चुकी हैं। देखिए, ये हैं वो 3 गाड़ियां। Swift Dzire car number JK 08 AB 2564, Mahindra Bolero number PB 0612 और रेनो कार नंबर PB 06 Y 9700। खुफिया एजेंसी की माने तो इन गाड़ियों में गोला बारूद और आधुनिक हथियारों से लैस आतंकी सवार हैं, जिन्होंने हिंदुस्तान को दहलाने की साजिश रच रखी है। खबरों की माने तो आतंकियों के टारगेट पर दिल्ली है। यही वजह है कि जम्मू कश्मीर, दिल्ली और पंजाब समेत कई मुख्य शहरों में तुरंत हाई अलर्ट कर दिया गया है। देखिए, ये पठानकोट की तस्वीरें हैं, जहां कुछ रोज पहले एयरबेस पर आतंकियों ने खूनी खेल खेला था। यहां हर चौक चौराहे पर सुरक्षा चाक चौबंद है। पठानकोट के बाद चंडीगढ़ सबसे संवेदनशील शहर है, लिहाजा यहां भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
केंद्रीय खुफिया एजेंसियों के इनपुट के बाद से पंजाब में हाई अलर्ट कर दिया गया है। खासकर जो हाईवेज हैं वहां पर आने जाने वाले ट्रैफिक को रोका जा रहा है। इसके अलावा जितने भी भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं उन जगहों पर जो है पुलिस को तैनात कर दिया गया है। स्पेसिफिक नाके लगाए गए हैं, क्योंकि जो इनपुट मिला है उसमें साफ तौर पर कहा गया है 3 गाड़ियां हैं जिनके अंदर गोला बारूद मौजूद है। इसके अलावा 3 से 4 टेररिस्ट सस्पेक्टेड इनमें हो सकते हैं और इन गाड़ियों में एक बोलेरो, एक रेनॉल्ट और एक सफ़ेद कलर की जम्मू कश्मीर नंबर की डिजायर गाड़ी है और इनका टारगेट कहीं ना कहीं दिल्ली है। और कल ये गाड़ियां जम्मू कश्मीर से रवाना हुई हैं।
खबरों की माने तो आतंकियों के टारगेट पर दिल्ली है। यही वजह है कि दिल्ली में भी अलर्ट जारी किया गया है। स्टेशन पर सुरक्षा चाक चौबंद है।
खुफिया एजेंसियों की इस जानकारी के बाद कि 3 संदिग्ध गाड़ियां जम्मू कश्मीर से दिल्ली की तरफ आ रही हैं, इसके बाद से ही दिल्ली में अलर्ट है। तमाम सुरक्षा एजेंसियों को मुस्तैद रहने के लिए कहा गया है। दिल्ली में हाई अलर्ट है। हालांकि देश की राजधानी दिल्ली जो है वो हमेशा से अलर्ट पे रहती है, लेकिन इस जानकारी के बाद सुरक्षा व्यवस्था और ज़्यादा बढ़ा दी गई है।
सिर्फ स्टेशन ही नहीं, व्यस्त बाजारों में भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम हैं। फिलहाल आतंकियों की तलाश तेज कर दी गई है। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जाहिर सी बात है कि जिस तरह से ढाका में आतंकियों ने खूनी खेल खेला, उसने भारत को सचेत होने पर मजबूर कर दिया है। बेंगलुरु और कोलकाता में भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इतना ही नहीं, कोलकाता में एनआईए ने मंगलवार को एक शख्स को गिरफ्तार भी किया है। इसका नाम है मोहम्मद मसीउद्दीन उर्फ मूसा। आरोप है कि मूसा आतंकी संगठन आईएसआईएस के लिए काम करता है। इसके अलावा बीरभूम से मूसा के दो और साथियों को भी हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। मतलब ये है कि आतंक को लेकर पूरे देश में अलर्ट है। आप भी सचेत रहिए, कहीं भी कोई संदिग्ध दिखे तो तुरंत पुलिस को सूचित कीजिए। पठानकोट से पवन सिंह, चंडीगढ़ से सत्येंद्र चौहान और अनुज मिश्रा के साथ रोहित मिश्रा, दिल्ली aajtak।
फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो चला है। ब्रेक के उस पार आपको दिखाएंगे पुरी से लेकर अहमदाबाद तक जगन्नाथ यात्रा की धूम। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aajtak।